हेलो दोस्तों, मैं नाजिम हुसैन आज फिर आपके लिए लेकर आया हूँ एक नया वीडियो। दोस्तों, आज का हमारा वीडियो है कि एक्सेल के ऊपर है। एक्सेल के अंदर हम Vlookup formula का उपयोग करते हुए किस तरह से एक शीट के डेटा को, एक worksheet के डेटा को दूसरे worksheet के डेटा पर हम, दूसरे worksheet पर हम कैसे ले जा सकते हैं, यानी एक worksheet को दूसरे worksheet के साथ हम किस तरह से लिंक कर सकते हैं। दोस्तों देखिए, ये मेरी शीट नंबर वन है, जहां पे ये कुछ मैंने एम्प्लॉय के आईडी नंबर, नाम, उनका डेजिग्नेशन, उनकी सैलरी दी है। अब ये मेरी कोई दूसरी worksheet है, इसी workbook के अंदर ये दूसरी worksheet है जिसके अंदर ये आईडी नंबर है कुछ और उनकी मुझे सैलरी चाहिए। जी हाँ दोस्तों, ये आईडी नंबर इन्हीं में से किन्हीं चार के आईडी नंबर हैं जो शीट वन है। अब मुझे शीट टू पर मुझे इन आईडी नंबर की मुझे यहाँ पे सैलरी चाहिए, तो इसके लिए हम Vlookup formula यूज में लेंगे, यानी एक शीट को दूसरी शीट से लिंक करने के लिए और एक शीट का डेटा दूसरी शीट में लाने के लिए। तो दोस्तों इसके लिए सबसे पहले क्या करेंगे, सबसे पहले हम वही इक्वल दबाएंगे, आपको नजर आ रहा होगा। उसके बाद हम Vlookup लिखेंगे, Vlookup. ये Vlookup लिखने के बाद आप ये ब्रैकेट लगा देंगे। ब्रैकेट लगाने के बाद हमें जो वैल्यू सर्च करनी है, लुकअप वैल्यू, ये देखिए ये जो लुकअप वैल्यू सर्च करनी है तो हमें ये वाली वैल्यू, इसकी वैल्यू सर्च करनी है तो हम इसका सेल एड्रेस दे देंगे। अब इसके बाद हम कोमा लगा देंगे। अब दोस्तों मैं आपको बात बता दूं, ये कोमा लगाना कंपलसरी है, यदि आप इसमें एक भी मिस्टेक करेंगे तो आपका रिजल्ट नहीं आएगा। इसके बाद आप पहले वाली सीट पे चले जाएंगे जिस सीट से आपको इसके अंदर डेटा चाहिए। तो ये सीट वन के अंदर में गया। सीट वन के अंदर जाने से आप क्या देखेंगे कि यहाँ पे formula बार के अंदर जो मैंने formula लगाया हुआ है वो लगा हुआ है, लेकिन शीट वन और इसके बाद ये विस्मय बोधक चिन्ह आ गया है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों। अब हमें अब हमें क्या करना है, हमें टेबल हमें टेबल एरिया यानी जिस टेबल में से हमको डेटा लेना है वो टेबल का एरिया सिलेक्ट करना है। तो हमें जो टेबल का एरिया है मुझे यहाँ से ये देखिए, ये सी फाइव से लेके और ये एफ पंद्रह तक इस एरिया में से मुझे टेबल चाहिए, तो ये मैंने सिलेक्ट कर ली। सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों आप इस टेबल को हमारी ये मूव नहीं होनी चाहिए, हमें डेटा इसी में से चाहिए। आप इसको सिलेक्ट करके इसको लॉक कर देंगे। लॉक करने के लिए ये देखिए जो मैंने सिलेक्ट किया इस तरह से सिलेक्ट करके आप F4 press कर देंगे। F4 press कर दिया दोस्तों। इसके बाद आप क्या करेंगे, F4 press करने के बाद ये देखिए जो आपका formula आया है, ये जो आपका formula आया है यहाँ पर आप क्या करेंगे, ये कोमा लगाना जरूरी है। याद रखो दोस्तों, ये कोमा लगाना बहुत कंपलसरी है। कोमा लगाने के बाद आपको क्या करना है कि हमें जो चीज़ सर्च करनी है, हमें जो चीज़ सर्च करनी है, तो मैं आपको बता दूं, ये देखिए कि हमें मान लीजिए इनकी सैलरी चाहिए थी, तो हमारी सैलरी कौन से कॉलम में थी? हमारे ये सैलरी सबसे पहले हमारा आईडी था, फिर नाम था, आईडी हमारा पहला कॉलम हो गया, सैलरी नाम दूसरा कॉलम हो गया, उसके बाद डेजिग्नेशन तीसरा कॉलम हो गया और चौथा कॉलम था हमारा सैलरी का। तो हमें इसमें हमारा सैलरी वो कॉलम नंबर लिख देंगे, इसके बाद कोमा लगाएंगे और ट्रू और फॉल्स में हम जीरो, फॉल्स के लिए जीरो लगाते हैं ताकि इक्वल रहे, और फिर हम ये ब्रैकेट बंद करके एंटर कर देंगे। तो ये चीज़ आप देखेंगे, ये देखिए, ये मैं यहाँ पे जो ये C D two zero one जो भी कोई था, ये देखिए यहाँ ये C D two zero one, इसकी सैलरी क्या थी? अट्ठारह हज़ार। क्या थी? अट्ठारह हज़ार। तो ये शीट टू पे देखूंगा तो ये देखिए सैलरी आ गई। अब मैं इसको डबल क्लिक करूंगा तो इन बाकी सबकी भी देखिए D E triple three, D E triple three, तो ये देखिए डी ट्रिपल थ्री की सैलरी क्या थी? बावन हज़ार। तो ये देखिए बावन हज़ार आ गई। अब मुझे दोस्तों यहाँ पे सैलरी नहीं नाम चाहिए, जैसे कि मुझे यहाँ पे नेम चाहिए, तो मुझे क्या करना होगा, मुझे ये करना होगा कि आप क्या देखेंगे मेरा नाम कौन से कॉलम में, एक और दो, तो ये यहाँ पे मैं जाऊंगा और यहाँ पे ये मैंने कॉलम नंबर फोर किया है, फोर की जगह मैं क्या कर दूंगा टू और एंटर मार दूंगा। तो ये देखिए इस आईडी नंबर का क्या नाम था, अब मैं डबल क्लिक करूंगा तो ये देखिए जो आईडी नंबर है उसके सामने उसका ऑटोमेटिक नाम आ गया है। तो दोस्तों इस तरह से हम vlookup के थ्रू एक शीट के data को दूसरे शीट के data के साथ लिंक कर सकते हैं, merge कर सकते हैं। दोस्तों आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें और आगे भी मैं आपके लिए और वीडियो लेकर आऊँगा। ओके, गुड बाय दोस्तों।